हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं imperative sentences. Imperative sentences की इनडायरेक्ट स्पीच कैसे बनाई जाती है। लेकिन इससे पहले कि मैं वो सारे रूल्स डिस्कस करूं, ये सारी बातें आपको बताऊं, मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि imperative sentence होता क्या है। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही छोटा सा परिचय है इसका। ये सेंटेंसेस आपके लिए बहुत ही परिचित हैं क्योंकि आप इनको day to day speaking language में, चाहे वो हिंदी हो या इंग्लिश हो, आप बहुत ज़्यादा बोलते हो। सुबह से लेकर शाम तक आप एक दूसरे से बातचीत करते हुए, घर पर किसी से बातचीत करते हुए आप दिन भर बोलते हो। तो जरा सुनिए ध्यान से। जब कभी बोलने वाला सुनने वाले से, सपोज मैं इस समय बोलने वाला हूं और आप सुनने वाले हो, आपसे मैं कोई भी काम कहता हूं करने के लिए, वही sentence imperative sentence होगा। जैसे ही मैं आपसे कुछ करने के लिए बोलूंगा, चलिए लिखना शुरू करिए, तो लिखना शुरू करिए, ये जो सेंटेंस मैंने बोला यही सेंटेंस वास्तव में imperative sentence होता है। और इन इंपरेटिव सेंटेंसेस में कुछ खास बातें होती हैं, उन खास बातों को आप बहुत अच्छी तरह से नोट करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए इसमें खास बातें क्या होती हैं स्टूडेंट्स। खास बातें ये होती हैं कि सबसे पहला imperative sentence का कर्ता होता है यू, जो कि छुपा रहता है, लिखा नहीं जाता। अर्थात जब भी कोई सेंटेंस आप यहां से शुरू करते हो लिखना और वो imperative sentence होता है, तो उसका जो सब्जेक्ट होता है और वो सब्जेक्ट के रूप में यहां पर कर्ता ही होता है, वो वास्तव में छुपा रहता है और सीधे verb की फर्स्ट फॉर्म से, यानी ये जो फाइनाइट verb होती है वहां से ये सेंटेंस शुरू होता है। अगर वो अफर्मेटिव होता है तो verb की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है, और यदि वो निगेटिव होता है तो डोंट या do not plus verb की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है और हमेशा ही शुरू होता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इसमें दो खास बातें हैं जो आपको याद में रखनी है। पहली बात तो उसका कर्ता हमेशा यू होता है और वो हमेशा ही प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होता है, हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। ऑलराइट, वो सेंटेंस, यही इसकी दो खास बातें हैं। इसका यू हमेशा अर्थात कर्ता हमेशा छुपा होता है और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है। कि यदि कोई सेंटेंस यहां पर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ऐसा ही कोई वाक्य रखा हुआ, अर्थात verb की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होने वाला वाक्य रखा है, अथवा do not और प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होने वाला सेंटेंस रखा हुआ है, और इसके बाद वही चीजें होती हैं, ऑब्जेक्ट होता है, फिर अदर वर्ड्स होते हैं, वो सारी चीजें होती हैं। ऑलराइट, और अगर ऐसा कोई सेंटेंस रखा होता है यहाँ इन्वर्टेड कॉमास के अंदर, तो उसको इनडायरेक्ट स्पीच बदलते समय हम किन किन छोटी छोटी बातों का ध्यान में रखते हैं, तो चलिए यहीं पर से मैं आपको बताना शुरू। जब कभी भी imperative sentence इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रखा होगा तो वहां पर तीन प्रकार के भाव होते हैं, यानी तीन प्रकार की जो फीलिंग्स होती हैं कहते समय वो होती हैं। पहला जो भाव होता है वो होता है निवेदन करने का भाव होता है, अर्थात रिक्वेस्ट होती है, निवेदन होता है। दूसरा भाव हो सकता है आज्ञा देना, आज्ञा यानी हम किसी को ऑर्डर कर सकते हैं या कमांड कर सकते हैं। और तीसरी चीज होती है एडवाइस यानी सलाह। तो यहां पर जो रखा हुआ सेंटेंस है, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रखा हुआ सेंटेंस है, इसमें वास्तव में कभी रिक्वेस्ट हो सकती है। रिक्वेस्ट कब होगी? जब यहां पर कभी प्लीज या काइंडली जैसे शब्द लगे हो तो आप बड़ी आसानी से समझ जाइएगा कि यहां पर रिक्वेस्ट किया जा रहा है। और कभी वो आपको सेंटेंस भाव समझते समय, सेंटेंस को पढ़ते समय आपको ये बात समझ में आती है कि वहां पर कभी वो ऑर्डर भी हो सकता है और कभी एडवाइस हो सकती है। एडवाइस का मतलब क्या होता है? सलाह, कभी सलाह हो सकती है। तो इन तीनों चीजों को ध्यान में रखते हुए आपको रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज करना होता है। ठीक, तो जल्दी से मैं एक रिव्यू लेता हूं और उस रिव्यू में आपको रिपोर्टिंग वर्ब में सेड या सेड टू को हम किन किन चीजों में बदल सकते हैं, आइए जरा देख लेते हैं। तो उन छोटी छोटी बातों में आइए जरा हम देख लेते हैं कि वो छोटी छोटी बातें कौन सी हैं। पहली बात तो यदि आपको लगे कि वो निवेदन है तो आपको रिपोर्टिंग verb सेड या सेड टू को, सेड को या सेड टू को बदल देना है इन चीजों में। देखिए, अगर वो निवेदन है तो रिक्वेस्टेड में उसे बदल देना है। अगर वो आज्ञा है अर्थात किसी को आदेश दिया जा रहा है तो आप उसको ऑर्डर्ड में बदल देते हैं, ऑर्डर्ड या कमांडेड में उसे बदल देते हैं, कमांडेड। और अगर कोई एडवाइस है, सलाह है, तो उसको आप एडवाइस्ड में बदल देते हैं। ऑलराइट, इन तीन चीजों का ख्याल में रखना है जब कभी भी कोई ऐसा सेंटेंस जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू हो रहा है या do not से शुरू हो रहा है, तो पहली जो छोटी बात है वो यहां पर ये ध्यान में रखने वाली है। अर्थात रिपोर्टिंग वर्ब सेड या सेड टू को रिपोर्टेड स्पीच में रखे हुए सेंटेंस के भाव के अनुसार हम उन्हें कभी रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं, कभी ऑर्डर्ड में बदल देते हैं, कमांडेड में बदल देते हैं। रिक्वेस्ट भी कई प्रकार की होती है, ऐसा ही नॉर्मली कोई फॉर्मल से रिक्वेस्ट है तो हम रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं। कभी बेग्ड, बेगिंग करने का भाव होता है तो हम उसको बेग्ड में भी बदल देते हैं, अर्ज्ड में भी बदल देते हैं, इस तरह की क्रियाओं में भी उन्हें बदल देते हैं। इम्प्लोर्ड, याचना करना होता है तो इम्प्लोर्ड में भी हम उन्हें बदल देते हैं। ऑलराइट, सो इसमें कई प्रकार की वर्ब्स होती हैं जिनको हम उनके रियल सेंस के अकॉर्डिंग हम उनको बदल देते हैं। इसी प्रकार से ऑर्डर्ड और एडवाइज्ड हो गया। तो ये पहली बात हुई। दूसरी बात क्या है, देखिए रूल्स में दूसरी बात यह है कि अब यहां हम कॉमा तथा जो इन्वर्टेड कॉमाज हैं, ये कॉमा एंड इन्वर्टेड कॉमाज, इनको रिमूव करते हैं। रिमूव करने के बाद अब यहां पर किसी कंजंक्शन का प्रयोग नहीं करते, बल्कि ये सिंपल सा एक इन टू प्रीपोजिशन है, हम यहाँ पर प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। और तीसरी खास बात आपको जो ध्यान में रखनी है कि यहाँ रिपोर्टेड स्पीच के अंदर अब tense change होने वाले जो रूल्स हैं वो अप्लाई नहीं होते हैं। तो पहले हम इन्हीं दो रूल्स को लेकर के और सेंटेंसेस को आगे बढ़ाते हैं। और अभी आपको बहुत छोटे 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 बहुत सारे रूल्स मैं आपको इस एपिसोड में देने जा रहा हूं, तो प्लीज इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर और अंत तक बिना स्किप किए हुए आपको देखना। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपके सामने यहाँ पर दो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। दो सेंटेंसेस को बड़े ध्यान से आप पढ़िए और जरा गौर करिए क्या भाव है, क्या सेंस है। देखिए पहला सेंटेंस है, the student said to the teacher, विद्यार्थी ने अपने टीचर से कहा, please tell me the answer of this question once again. उसने कहा प्लीज कृपया, टेल मी the answer, मुझे इस प्रश्न का जवाब एक बार फिर से दीजिए। ऐसा स्टूडेंट ने टीचर से कहा। तो जरा देखिए यहां पर प्लीज लगा है और मैंने आपको पहले बताया कि अगर किसी वाक्य में प्लीज लगा हो, कहीं पर भी लगा हो, इन the starting लगा हो, इन the middle लगा हो या लास्ट में भी लगा हो अगर प्लीज या काइंडली जैसे शब्द, तो आप समझ जाइए कि वहां पर रिक्वेस्ट की जा रही है। तो उस समय पर आपको क्या करना होता है, चलिए जरा गौर से देखते हैं। मैंने आपको बताया कि अगर वहां पर निवेदन करने का भाव है तो सेड टू को हम रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं। चलिए देखते हैं। The student requested, क्या किया, रिक्वेस्ट किया, requested the teacher, requested the teacher. अब इसके आगे आपको क्या करना है, कॉमा और इन्वर्टेड कॉमास को हटा देना है, यहां पर रिमूव करना है। अब यहां पर किसी कंजंक्शन का प्रयोग नहीं करना है। तो फिर यहां पर हम क्या करेंगे, टू। मैंने आपको बताया दूसरी बात कि यहां पर आपको किसी भी कंजंक्शन के स्थान पर टू लगाना है और टू लगाने के बाद इस प्लीज को, काइंडली को हटा देते हैं, समाप्त कर देते हैं। ये तीसरे नियम में अभी आ जाएगा। मैं अभी आपको फिर से एक बार सारे नियमों को शॉर्ट में लिख दूंगा, आप लोग भी नोट कर लीजिएगा। तो क्या करते हैं, प्लीज को या काइंडली को वहां से हटा देते हैं और इसके बाद सीधी जो verb की फर्स्ट फॉर्म है टू के, एक बात ध्यान में रखना है आपको कि इस टू जो आपने लगाया है यहां पर इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके और सेंटेंस की जो फर्स्ट फॉर्म है यानी उस वाक्य की जो क्रिया है उसके बीच में कोई दूसरा शब्द कभी होना नहीं चाहिए। आप ऐसा कभी नहीं लिख सकते टू प्लीज टेल, नो, आप ऐसा कभी कोई भी दूसरा शब्द यहां पर नहीं होना चाहिए और सीधी verb की फर्स्ट फॉर्म ही आ जाएगी। It means यहां पर हमने टेंस में होने वाले परिवर्तन नहीं किए। तो आपको ध्यान में रखना है कि जब कभी भी यहां पर कोई Imperative sentence रखा होता है तो verb में होने वाले परिवर्तन यानी टेंस में होने वाले परिवर्तन वो नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं, मी, बाकी जो भी प्रोनाउंस हैं वो अकॉर्डिंगली चेंज होंगे, जो कि आपको रूल्स में पहले बता चुका हूं। सो ये फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, बदलता है सब्जेक्ट से, स्टूडेंट है और ये फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, स्टूडेंट से बदलेगा, स्टूडेंट ही या सी में कुछ भी हो सकता है, तो हम यहाँ पर सी मान लेते हैं। ऑलराइट, क्योंकि यहाँ पर टीचर, या तो टीचर को मान लो या स्टूडेंट, कुछ भी मान लीजिए, हमने मान लिया है सी, आप ही भी मान सकते हो। तो मी बदला सी से, मी का केस क्या है, ऑब्जेक्टिव केस, इसलिए सी का ऑब्जेक्टिव केस उधर आ जाएगा। To tell her the answer, आगे हम बढ़ जाते हैं, tell her the answer of, अब ये दिस है, ये है एक वर्ड जो निकटता प्रकट करने वाला होता है, अर्थात नियरनेस प्रकट करने वाला वर्ड है, और इसको डिस्टेंस शो करने वाले वर्ड में चेंज कर देते हैं। आप जानते हैं कि दिस को दैट में बदल देते हैं, सो यहां पर हमने दैट कर दिया, that question once again. Alright, इस तरह से आपने इसे चेंज कर दिया। तो देखा आपने, एक सिंपल सा सेंटेंस अगर आता है तो हम क्या क्या उसमें रूल्स अप्लाई करते हैं। अगर इस सेंटेंस में कोई निवेदन का भाव हो रहा है, चलिए पहले इसको पढ़ लेते हैं, फिर इसके बाद हम पूरा समरी निकाल लेते हैं। ओके, यहां पर देखते हैं, the teacher said to me, teacher ने मुझसे कहा, क्या कहा है, sit in the class and do your work, कक्षा में बैठो और अपना काम करो, ऐसा उसने कहा। तो आपको कैसा भाव समझ में आ रहा है? अरे सिंपल है, टीचर है, स्टूडेंट से बोलेगा, ऑर्डर देगा, वो रिक्वेस्ट नहीं कर रहा है, बल्कि हमसे क्या बोल रहा है, ऑर्डर दे रहा है। ये देखिए जरा, तो ऑर्डर है तो सेट टू को हम क्या बदलेंगे, ऑर्डर्ड में बदल देंगे। The teacher ordered me. ध्यान में देखिएगा कि सेड टू पूरा ही आएगा, ऑर्डर्ड के बाद, रिक्वेस्टेड के बाद, अर्ज के बाद, अभी मैंने जितनी भी क्रियाएं बताई थी उनके बाद टू नहीं लगता है। जब कभी लगेगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा, आपको हमेशा ध्यान में रखना है। तो ऑर्डर्ड मी, फिर क्या करते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हमने रिमूव किया और यहाँ पर लगा दिया टू, और फिर ये verb की फर्स्ट फॉर्म रखी हुई है, to sit in the class, in the class and do. ये भी एक Imperative sentence ही है। तो कई बच्चे यहाँ पर एक गलती करते हैं, तो यहाँ पर टू लगाया है, सिट किया है, फिर एक और सेंटेंस रखा हुआ है तो वहां पर भी टू लगा दिया, टू do. आपको ऐसा नहीं करना है, केवल एक बार ही यहाँ पर टू लगाना है। आगे जितने भी इंपरेटिव सेंटेंसेस आते चले जाएं उनमें आपको कुछ नहीं करना, यानी टू भी नहीं लगाना है आगे वाले में। डू, ये your second person pronoun है, बदलता है कहाँ से, ऑब्जेक्ट से, तो ऑब्जेक्ट मी है। ये सेकंड पर्सन का प्रोनाउन का केस है possessive, you your, possessive case है, इसलिए मी का पजेसिव केस उधर आ जाएगा, जो कि होता है my work. Done हो गया।
अब चलिए इनकी हम समरी निकालें। देखिए बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा हुआ है जिसमें रिक्वेस्ट का भाव हो रहा है, चूंकि प्लीज रखा हुआ है, तो जहां कहीं भी प्लीज होता है, काइंडली होता है, वो रिक्वेस्ट होता है। अगर ऐसा है तो हम क्या करते हैं, सेड टू, सेड हो या सेड टू हो, दोनों को ही रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं। तो पहला change, comma inverted comma remove करने के बाद हम यहां पर टू लगाते हैं, अर्थात यहां पर जो प्रीपोजिशन लगाते हैं कंजंक्शन के स्थान पर। ये दूसरी खास बात नोट करी हमने, तो पहली और ये दूसरी खास बात। तीसरी खास बात यह है कि हमने टेंस में कोई परिवर्तन नहीं किया है, तो तीसरी खास बात यह है। तो आप यहां पर गौर करें, यही चीज यहां पर भी है। देखिए यहां पर भी हमने पहली बात यानी सेड टू को ऑर्डर्ड में चेंज किया, कॉमा रिमूव करके, कॉमा इन्वर्टेड कॉमास रिमूव करके हमने टू लगाया है, और यहाँ के टेंस में हमने कोई परिवर्तन नहीं किया है। सो 1, 2 एंड 3, ये तीन खास बातें आपको समझ में आई जो कि बेसिक्स हैं। Imperative sentence को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलते समय ये 3 बेसिक्स हैं। इन बेसिक्स के साथ साथ आपको बहुत छोटी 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 बातें ध्यान में रखनी पड़ती हैं। अब मैं उन छोटी छोटी बातों को यहां पर लिस्टिफाई करने जा रहा हूं, तो जरा ध्यान से देखिएगा। अब देखिए यहां पर तीसरा एग्जाम्पल, और इस तीसरे एग्जाम्पल पर आप जरा गौर करिए। यहां पर क्या है, my friend said to me, मेरे मित्र ने मुझसे कहा, वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, if you want to pass, यदि तुम पास होना चाहते हो तो कठिन परिश्रम करो। अब आप जरा थोड़ा सा अपने कॉमन सेंस का प्रयोग करिए। मेरा मित्र है, मुझसे कह रहा है और ऐसी बात बोल रहा है, तो वो सिंपल सी क्या होगी मेरे लिए, एडवाइस होगी, है ना। अब अगर आपको ऐसा लगता है कि रिपोर्टेड स्पीच में रखे हुए सेंटेंस से एडवाइस जैसी आपको कोई फीलिंग आ रही है, तो आपको क्या करना है, इस सेड टू को एडवाइस्ड में बदल देना है। चलिए देखो मैं बदल कर आपको दिखाता हूं। My friend advised me, advised. देखिए यहां पर एक कॉमन सी गलती करते हैं बच्चे लोग, CE ये नाउन के रूप में रखा है, सलाह, और जब उसकी क्रिया हम बनाते हैं तो सी के स्थान पर एस हो जाता है, एडवाइस्ड मी। दूसरा काम है आपको ये इन्वर्टेड कॉमास रिमूव करने हैं और यहां पर आपको टू लगाना है। ऑलराइट, इसके बाद सीधी verb की फर्स्ट फॉर्म रख देनी है, टू वर्क हार्ड। अब आगे आते हैं, इफ के बाद देखते हैं कि ये जो सेंटेंस रखा हुआ है, अब ये Imperative sentence नहीं है, ये इफ एक कंजंक्शन है, यदि सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है, और इसके बाद ये सेंटेंस सिंपली एक असर्टिव सेंटेंस रखा है, you want, तुम चाहते हो, तो ये सेंटेंस क्या हो गया, असर्टिव सेंटेंस है। अब असर्टिव सेंटेंस है तो असर्टिव सेंटेंस के अकॉर्डिंग इसको चेंज कर देंगे। तो यू बदलेगा मी से, क्यों बदलेगा? क्योंकि ये सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है और according to rule second person के प्रोनाउंस रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट से बदलते हैं। तो ये है आपका रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट मी। लेकिन इसको देख लेते हैं ये केस कौन सा है। तो अब ये इस सेंटेंस का हिस्सा नहीं है, इनफैक्ट ये जो दूसरा सेंटेंस है आगे जुड़ा हुआ है इस कंजंक्शन से, इस सेंटेंस का हिस्सा है और इस वांट नाम की इस क्रिया का सब्जेक्ट है। तो you subjective case में है, तो मी जब मी से बदलेगा तो अपने सब्जेक्टिव केस में आ जाएगा। और आई, एक चीज आपको और छोटी सी आपको बताना चाहता हूं, जब कभी भी आई का मतलब मैं होता है तो हमेशा इंग्लिश में ऐसा ही लिखा जाता है। बहुत सारे बच्चे ये आई बना देते हैं, इस आई का मतलब कभी भी मैं नहीं होता है। इसलिए आप हमेशा ही ध्यान में रखें कि ये जो आई है ऐसे लिखा जाएगा जब इसका अर्थ मैं होता है, अर्थात जब वो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन के रूप में यूज किया जाता है तो उसको हमेशा ऐसा ही लिखते हैं, ऐसा भी नहीं लिखते, ऐसा भी नहीं लिखते। बहुत सारे बच्चे इस प्रकार की आई बना देते हैं तो ये भी नहीं लिखा जाता। ये छोटी छोटी बातें हैं और ये छोटी छोटी बातें आपको हमेशा ही वीडियो के बीच में मिलेंगी। तो बहुत सारे बच्चों की आदत होती है कि वो तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देते हैं, तो स्किप नहीं करना है, आपको हमेशा एक एक चीज़ को सुनना है। आई, अब आते हैं वांट। अब ये वर्ब है, अब यहाँ पर ये टेंस बताने वाली क्रिया है और इसको चेंज कर देंगे और ये हो जाएगा वांटेड। क्यों? ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, SIES नहीं लगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यू है तो यू के साथ में SIES नहीं लगता। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस बदल दिया, वांटेड हो गया। ऑलराइट, फिर इसके बाद टू पास, और जहां कहीं भी ये टू लगा होता है तो उसके साथ लगने वाली जो क्रिया होती है उसके टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अभी आप बोलेंगे सर आपने कहा था कि Imperative sentence में टेंस में चेंज नहीं होता है। जी हाँ, तो Imperative sentence में टेंस में चेंज नहीं होता है। देखिए यहाँ पर हमने इसको चेंज नहीं किया, but this is not an imperative sentence, this is simply an assertive sentence. That's why you have to change the tense of the reported speech. यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में परिवर्तन करना पड़ेगा। ऑलराइट, तो ये है आपका एडवाइस। मैंने यहाँ पर कुछ बहुत ही विशेष छोटी छोटी बातें लिखी हुई हैं, आपको उन पर भी गौर करना है। देखिए क्या है बात, प्लीज और काइंडली। अगर यहाँ रिपोर्टेड स्पीच में प्लीज और काइंडली जैसे शब्द लगे होते हैं तो हम इनको हटा देते हैं, अर्थात जब इनडायरेक्ट स्पीच में इन्हें बदलते हैं तो प्लीज और काइंडली रिमूव कर देते हैं कभी। और इसके साथ साथ क्या करते हैं, प्लीज और काइंडली को रिमूव करके हम रिपोर्टिंग verb को रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं। ओके, एक चीज और भी आपके सामने आ सकती है, कभी कभी रिपोर्टेड स्पीच में sir, madam, my lord, your honour, his highness, saving your presence, इस प्रकार के बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो सम्मान सूचक शब्द होते हैं, रिस्पेक्ट शो करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो जब कभी इनडायरेक्ट स्पीच में हम बदलेंगे तो इन वर्ड्स को भी हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं और इनके स्थान पर हमें चाहिए लगा देना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहता है। रिपोर्टिंग verb के बाद इनके इन शब्दों के लिए, इनको जब हम रिमूव करते हैं तो इन शब्दों के लिए हमें रिस्पेक्टफुली लगा देना चाहिए और रिस्पेक्टफुली, ध्यान रखें, इन वर्ड्स को रिमूव कर देते हैं और उनके स्थान पर हम रिस्पेक्टफुली का प्रयोग कर लेते हैं। चलिए उसका भी उदाहरण देख, चलिए तीसरा उदाहरण देख लेते हैं। तीसरा उदाहरण देखिए क्या है। Rajan said to his teacher, sir please tell me how to write properly. Rajan ने अपने टीचर से कहा, sir please tell me, sir कृपया मुझे बताइए, how to write properly, कि ठीक से लिखा कैसे जाता है, अर्थात मैं ठीक से कैसे लिखूं, ये बात मुझे बता दीजिए। वेल, राजन ने अपने टीचर से कहा, यहाँ पर कुछ खास बातें हैं उनको नोटिफाई करना है आपको। देखिए सर लगा हुआ है, यहाँ पर मैडम भी लगा हो सकता है। कभी कभी अगर कोई कोर्ट में है, कोई वकील है, तो वो वकील लोग बार बार बात बात में my Lord बोलते हैं, your honour बोलते हैं, है ना। इस तरह के वर्ड्स का यूज़ किया जाता है। His highness, महामहिम, his highness बोला जाता है जब कभी किसी बहुत बड़े पदाधिकारी को हम बोलते हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो गए या जजेस हो गए, उनके लिए ये शब्द यूज़ किए जाते हैं। तो ये सम्मान सूचक शब्द होते हैं। अगर इनमें से कोई भी सम्मान सूचक शब्द रखा हुआ है तो हम जब इनडायरेक्ट स्पीच में उन्हें बदलते हैं तो इसे भी रिमूव कर देते हैं, प्लीज़ काइंडली इसे भी रिमूव कर देते हैं। लेकिन इनके स्थान पर क्या करना होता है, देखिए जरा, प्लीज़ को जब हम रिमूव करेंगे तो रिपोर्टिंग verb सेड या सेड टू को कैसे बदलते हैं, देखिए जरा। राजन रिक्वेस्टेड, हम हमेशा ही उसे रिक्वेस्टेड में बदल देते हैं, प्लीज काइंडली लगा हो। अच्छा, हमेशा रिक्वेस्टेड में ही नहीं, और अगर कोई दूसरी भाव है, बहुत ज़्यादा है, कोई बहुत याचना कर रहा है, याचना जैसे भाव हैं, तो वहाँ पर हम इम्प्लोर्ड भी लगा सकते हैं, अर्ज्ड भी लगा सकते हैं, है ना। इस तरीके से हम शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। So Rajan requested his teacher, his teacher, okay. अब एक चीज और भी इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, और वो क्या है, सर, मैडम होता या इनमें से कोई भी दूसरे जो वर्ड्स होते, अगर ये भी हैं तो इनको भी रिमूव कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, और इनके स्थान पर हमें ऐसा चाहिए कि एक शब्द हम यूज करें, यहाँ पर यहीं पर यूज करना होता है, और वो है रिस्पेक्टफुली। क्या यूज करते हैं? रिस्पेक्टफुली का यूज करते हैं। ऑलराइट। अच्छा, कई लोग नहीं भी करते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा होता है, मेरे अनुसार ज़्यादा अच्छा होता है कि इन शब्दों को हटाने के बाद यहाँ पर रिस्पेक्टफुली जैसे एक शब्द को यूज कर लिया जाए। ओके, अब चलिए इन दोनों शब्दों को हमने रिमूव कर लिया और इन दोनों ही शब्दों को के भाव को अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए हमने रिक्वेस्टेड और रिस्पेक्टफुली जैसे शब्दों का प्रयोग यहीं पर कर लिया। अब हम करते हैं ये वाला काम, यानी इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करते हैं और रिमूव करने के बाद हमने क्या किया, यहाँ पर टू लगाया। किसी भी कंजंक्शन को नहीं लगाते हैं, यहाँ पर हमने टू लगाया। इसके बाद अब सीधे हमको क्या करना है, verb की फर्स्ट फॉर्म रखनी है। टू के बाद यहाँ पर इस टेल और टू के बीच में कोई दूसरा शब्द नहीं हो सकता। तो चलिए टू टेल, अब मी चेंज करेंगे। मी कहाँ से बदलेगा, राजन से बदलेगा। राजन का मतलब ही, और मी यहाँ से ही से चेंज होगा, तो ये ऑब्जेक्टिव केस है। ही जब चेंज हो जाएगा तो ऑब्जेक्टिव केस में ही आएगा, टू टेल हिम। एक खास बात और भी आपको करनी चाहिए, इनफैक्ट जब यहां पर थर्ड पर्सन ये भी है, थर्ड पर्सन प्रोनाउन यूज कर रहे हैं ना राजन के लिए, और टीचर भी हमने मान लिया है कि वो कोई जेंट्स ही है टीचर। वैसे टीचर तो कोई यहाँ पर लेडी भी हो सकती है, फेमिनाइन जेंडर भी हो सकता है। हमने यहाँ पर अभी माना हुआ है कि वो टीचर कौन है, फेमिनाइन जेंडर है, अर्थात कोई लेडी हैं, लेडी टीचर हैं। और अगर यहाँ पर ये स्पष्ट हो कि यहाँ राजन है और यहाँ पर किसी मीन्स मैस्कुलिन जेंडर का ही नाउन रखा हो, तो फिर हमें यहाँ पर नाउन भी लिखना पड़ेगा, यानी यहाँ पर ब्रैकेट में हमें राजन का नाम भी लिखना पड़ेगा। और जब हम उस, जैसे यहाँ पर हरि होता, हरि, ठीक है ना, अब हरि है तो हरि तो किसी जेंट्स का ही नाम होता है, किसी पुरुष या किसी लड़के का ही नाम होता है, तो ये दोनों ही सिंगुलर नंबर हो गए। पहली बात तो एक ही नंबर के हो गए, और फिर इसी के साथ में ये थर्ड पर्सन भी हो गए। नंबर का मतलब वचन, इसका भी एक वचन, इसका भी एक वचन, और साथ ही साथ इनका पर्सन भी एक ही हो गया, यानी ये थर्ड पर्सन ही हो गए। जितने भी लोग होते हैं वो थर्ड पर्सन में ही आ जाते हैं। तो फिर हमें उनके ब्रैकेट में नाम लिख देने चाहिए। फिलहाल ऐसी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पर टीचर को माना हुआ है कोई लेडी टीचर है, इसलिए हमने यहाँ पर हिम के बाद राजन को नहीं लिखा। चलिए हिम आगे बढ़ा देते हैं। हाउ, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। How to write properly, how to write properly. इस तरीके से हम तीसरे उदाहरण में हमने देखा जो खास चीज आई वो क्या आई, वो चीज ये आई कि यहाँ पर सेड टू को हमने रिक्वेस्टेड बदला है और सर मैडम वगैरह इन शब्दों को हटा करके रिस्पेक्टफुली का यूज किया है। बाकी सारी वही बातें हैं। अब चलिए कुछ खास बातें आपको और छोटी छोटी बताते हैं, और वो छोटी छोटी बातें कितनी महत्वपूर्ण हैं जब आप उन एग्जाम्पल्स को देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। देखिए जरा गौर से क्या लिखा हुआ है इन सेंटेंसेस में। इन सेंटेंसेस में लिखा हुआ है the teacher said to the boy, the teacher said to the boy.
Don't abuse anyone, किसी को गाली मत दो। ठीक है, तो ये सेंटेंस कहां से स्टार्ट हो रहा है? Do not से शुरू हो रहा है। अब अगर कोई सेंटेंस do not से शुरू होता है तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, यानी दो विकल्प हैं। पहला विकल्प क्या है? पहला विकल्प तो यही है कि यहाँ इस सेंटेंस को देखिए कि इसका भाव क्या निकल रहा है, क्या सेंस है, और according to the sense you have to change this reporting verb. तो सेंस देखिए, टीचर है, किसी लड़के से कह रहा है don't abuse anyone, तो जाहिर है कि एक ऑर्डर ही होगा। लेकिन कभी कभी हम दूसरी चीज की बात कर रहे हैं कि अगर do not से कोई सेंटेंस बना हुआ है तो हम उसे दूसरे तरीके से भी चेंज कर सकते हैं। चलिए हम पहले तरीके से चेंज करके देख लेते हैं, फिर दूसरा तरीका भी बताते हैं। पहला तरीका क्या है, हमें सिंपली देखना है कि वहां रिपोर्टेड स्पीच में रखे हुए सेंटेंस का भाव क्या है। क्योंकि टीचर बोल रहा है, लड़के से बोल रहा है, तो ऑर्डर समझ में आ रहा है, तो ऑर्डर्ड हमने कर दिया, the teacher ordered the boy. Alright, अब हमें यहां पर थोड़ी सी सतर्कता दिखानी है, थोड़ा सा अलर्ट रहना है। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाया, हटाने के बाद आपको टू लगाने के लिए मैंने बताया, लेकिन यहां पर यह सेंटेंस do not से शुरू हो रहा है, रहा है ना? तो जब कभी कोई सेंटेंस do not से शुरू होता है तो हम डू को हटा देते हैं। क्या करते हैं? डू को हटा देते हैं, इसका not separate किया, ये नॉट बन जाएगा, और हमें नॉट और एब्यूज दोनों एक साथ नहीं लिखने यहां पर। मैंने आपको पहले भी बताया है कि कोई भी दूसरा शब्द टू और verb की फर्स्ट फॉर्म के बीच कोई दूसरा शब्द नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे कि नॉट को पहले ही यहां पर रख लेंगे और बाद में हम टू लगाएंगे और फिर verb की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि do not को हम not to में चेंज कर देते हैं, है ना, आप कह सकते हैं। बहरहाल है क्या वास्तव में, है ये कि हमने डू को यहां से रिमूव कर दिया, हटा दिया है, और उसके साथ लगा हुआ ये जो डोंट है ये शॉर्ट फॉर्म में है, इसको हमने फुल फॉर्म में कर लिया और वो बन गया नॉट, और नॉट को उठा करके हमने पहले ही रख दिया, बाद में टू लगाया और टू के बाद verb की इस फर्स्ट फॉर्म का यूज किया है। It means इस टू और verb की फर्स्ट फॉर्म के बीच कोई दूसरा शब्द नहीं हो सकता है। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं। एनीवन, शेष बचा एनीवन। अब एक मैं दूसरे मेथड की बात कर रहा था। दूसरा मेथड क्या है कि जब कभी कोई सेंटेंस do not से शुरू हो तो आप इस पूरे के पूरे do not को ही समाप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा कर सकते हैं, अर्थात ये वाला नॉट यहां से आप समाप्त कर सकते हैं, बट ऐसा करने के लिए आपको एक ट्रिक का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और वो छोटी सी ट्रिक क्या है, इस do not को हटाकर यहां से हमें रिपोर्टिंग verb को फॉरबेड में बदल देना होगा। काय में? फॉरबेड में बदल देना है। ओके, चलिए तो चलिए जरा दूसरे तरीके से इसको देख लेते हैं। The teacher फॉरबेड, अब यहां पर ऑर्डर्ड नहीं, हम क्या करेंगे, फॉरबेड, फॉरबेड the boy, इतना किया। और फिर इसके बाद हमें क्या करना है, इस पूरे do not को हटा देना है और बस केवल टू लगाना है और एब्यूज, एब्यूज एनी वन। ओके, अब इसका क्या मतलब हुआ? फॉरबेड अगर हम लगा देते हैं तो फॉरबेड का मतलब होता है मना करना। तो इसका अर्थ निकल आता है टीचर ने लड़के को मना किया, किस बात के लिए? टू एब्यूज एनीवन, अर्थात किसी को गाली देने से मना किया। यह बात हो सकती है। तो आपको जो भी अच्छा लगे, यानी आप चाहें तो do not में से डू को अकेले समाप्त करें और नॉट को लगा रहने दें, और जो इसका सेंस है इस सेंटेंस का, अगर एडवाइस है तो आप यहाँ एडवाइस्ड में चेंज कर दीजिए, अगर यहाँ पर कोई रिक्वेस्ट है तो रिक्वेस्टेड में चेंज कर दीजिए, है ना। कोई भी भाव है, और अगर भाव स्पष्ट नहीं होता है तो आप इसे आस्क्ड में भी बदल सकते हैं। चलिए हम अगले वाले सेंटेंस में उस बात को देख लेते हैं। देखिए क्या है, he said to me. अगला सेंटेंस है he said to me comma inverted commas never go to his shop, उसकी शॉप में कभी मत जाओ। ठीक, नेवर मीन्स कभी मत, कभी मत जाना उसकी दुकान, कभी मत। किसने किससे कहा है? He said to me, उसने मुझसे कहा है। अब ये ही पता नहीं कौन है, नहीं मालूम, हो सकता है वो मेरा फ्रेंड ही हो। तो यहां पर भाव, अब जरा देखें कि यहां पर भाव कौन सा है। क्या यहां पर रिक्वेस्ट है? नो, रिक्वेस्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि ना तो यहां पर प्लीज है और ना ही काइंडली है, तो हम इसे रिक्वेस्ट नहीं कह सकते। दूसरी बात, क्या ऑर्डर है? तो ऑर्डर के लिए भी स्पष्ट नहीं कि यहां पर किसने ऑर्डर किया हुआ है या कौन बोल रहा है, ये ही कौन है, नहीं स्पष्ट है। नहीं स्पष्ट है तो चलिए जरा हम देख लेते हैं कि और क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तो अगली पॉसिबिलिटी यह है कि वो मेरा फ्रेंड होगा, उसने यहाँ पर मुझको एडवाइस किया हो सकता है। ऑलराइट, अगर आपको लगता है किसी सेंटेंस में कि एडवाइस भी नहीं है, एडवाइस भी नहीं वो लगती है, तो फिर आप क्या करेंगे? तो फिर आप एक काम और कर सकते हैं, रिपोर्टिंग verb सेड या सेड टू को आस्क्ड में बदल सकते हैं, ASKED, asked में। ठीक, तो he asked me. अब आपको यह ध्यान में रखना होता है कि नेवर वाले सेंटेंस में कभी भी फॉरबेड का प्रयोग नहीं करते हैं। ये अच्छे तरीके से सुन लीजिए एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूं कि जैसे आपने do not को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है, रिपोर्टिंग verb यहां पर जो सेड है या सेड टू है उसको आपने चेंज करके फॉरबेड बना दिया है, लेकिन जो वाक्य नेवर से शुरू होते हैं उन नेवर से शुरू होने वाले वाक्यों में हम कभी भी रिपोर्टिंग verb को फॉरबेड में चेंज नहीं करते हैं। ऑलराइट, अब क्या करेंगे? चलिए हमने आस्क्ड लगा दिया। यहाँ पर हम एडवाइस्ड भी कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कोई है मेरा मित्र ही है, मुझसे कह रहा है तो किसी की दुकान में न जाने के लिए मुझको एडवाइस कर रहा है। चलिए, अगर हमें ऐसा लगता है किसी वाक्य में कि वो एडवाइस नहीं हो सकती है तो हम रिपोर्टिंग verb को आस्क्ड में भी बदल सकते हैं। कहेंगे सर आज तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में लगाया जाता है। जी हाँ, निश्चित ही लगाया जाता है आस्क्ड, लेकिन यहाँ Imperative sentence में भी आस्क्ड लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर इसका अर्थ पूछना नहीं निकलता है, इसका अर्थ निकलता है कहना। क्या होगा? He asked me, उसने मुझसे कहा। और फिर इसके बाद रिपोर्टिंग, ये मीन्स जो इन्वर्टेड कॉमास हैं इनको हमने हटाया और टू लगाया, टू लगा दिया। अब जरा देखो कि यहां पर ये verb की फर्स्ट फॉर्म है, उसके पहले नेवर लगा हुआ है, तो क्या टू नेवर गो हम कर सकते हैं? क्या ये पैटर्न, वर्ड पैटर्न रख सकते हैं? नहीं, हमने आपको अभी अभी बताया है कि इस टू और इस verb की फर्स्ट फॉर्म के बीच कोई दूसरा वर्ड नहीं आना चाहिए। जी हाँ, तो फिर क्या करेंगे? तो फिर हमें करना यह है कि इस नेवर को इस टू के पहले कर देना है, अर्थात he asked me never to, never लगाया और फिर टू, और इस टू के बाद इस गो नाम की क्रिया को रखना है, to go to his shop. Alright, तो इस तरह से हमने आपको छोटी छोटी कुछ बातें बताई। प्यारे बच्चों, ये अभी बताने के लिए Imperative sentence में बहुत सारी बातें हैं, उसके लिए मुझे दूसरा एपिसोड बनाना पड़ेगा क्योंकि ये एपिसोड अब बड़ा होता चला जा रहा है। इसलिए वेट करिए, अगले वाले एपिसोड में मैं आपको लेकर के आऊँगा। इससे रिलेटेड कुछ और रूल्स हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और बहुत ही विशेष किस्म के हैं, प्राय वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ये तो मैंने बेसिक्स बतलाया आपको। अगला वाला जो वीडियो है उसमें आपको जो भी रूल्स बताने जा रहा हूँ या जो भी एग्जाम्पल्स मैं डिस्कस करूँगा वही एग्जाम्पल्स एक्चुअली बोर्ड की परीक्षाओं में पूछा जाता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। So don't miss to watch the next video. मैं जल्दी ही वो वीडियो आपके साथ सामने लेकर आ रहा हूं। और अब जाने से पहले मैं अपने नए व्यूअर्स को कहना चाहता हूं कि प्लीज़ अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो जा करके इस सब्सक्राइब बटन को हिट करें, बेल आइकॉन को दबाएं और आगे मेरे वीडियोस देखते रहें। Thank you.